Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। आप हमसे ज़रूर सहमत होंगे अगर हम कहें कि गर्दन में दर्द होना एक आम समस्या है, जिसे लोग अक्सर इग्नोर कर देते हैं। कई बार तो ये परेशानी इतनी बढ़ जाती है कि काम करने में और उठने बैठने में भी मुश्किल होने लगती है। यंग लोगों में तो ये शिकायत आम होने लगी है। इसका कारण आजकल के लाइफस्टाइल, झुक के मोबाइल या लैपटॉप पर घंटों तक काम करना, इससे गर्दन की रीढ़ की हड्डी पर बोझ आता है और नस दबने लगती है, जिससे दर्द महसूस होता है। ये दर्द असल में सर्वाइकल पेन कहलाता है। आमतौर पर सर्वाइकल पेन 50-60 साल के ऊपर के उम्र वाले लोगों में ज्यादा दिखाई देता है, इसलिए हमारा ये एपिसोड हर उम्र के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। बहुत से ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से गर्दन का दर्द हो सकता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं गर्दन में दर्द यानी सर्वाइकल पेन के कुछ घरेलू इलाज और कुछ व्यायाम जिन्हें आप करके दर्द में आराम पा सकते हैं। एप्पल साइडर विनेगर को सर्वाइकल पेन में बहुत उपयोग किया जाता है। इसे हल्का सा गर्म करके गर्दन पर दिन में दो बार लगाएं और सुबह के समय एप्पल साइडर विनेगर और शहद को मिलाकर लेने से दर्द में राहत मिलती है। अदरक सूजन और दर्द में बहुत उपयोगी है। सवेरे उठ के गर्म पानी में अदरक का रस, नींबू का रस और काली मिर्च पाउडर डाल के पी लीजिए। फिर भी दर्द में आराम ना मिले तो अदरक और ग्रीन टी का काढ़ा पिएं बिना दूध के। बराबर मात्रा में सौंठ, अजवाइन और जीरा को मिक्स कर लें और थोड़ा सा सेंधा नमक भी डाल दें और इस मिश्रण को शहद के साथ मिला के रात को सोने से पहले चाटें। लाल मिर्च में कैप्सेसिन होता है जो दर्द का शमन करता है और सूजन को भी कम करता है। सरसों के तेल में लाल मिर्च पाउडर डालें और थोड़ी धीमी आंच पर कुछ देर तक गर्म कर लें। इसे ठंडा होने पर छान लें और बोतल में भर लें। इस तेल से रात को गर्दन पर मालिश करें और ऊपर से साफ कपड़ा बांधकर सो जाएं। गर्दन के दर्द से छुटकारा पाने के लिए अब हम आपको कुछ सरल योगासन बताने जा रहे हैं जिन्हें करना भी आसान है और ये आपके दैनिक व्यस्त कार्यक्रम में बाधा भी नहीं पहुंचाएंगे। बाल आसन या शिशु आसन। फर्श पर घुटने के बल बैठ जाएं। अपनी पिंडियों को जमीन पर इस तरह रख दें कि दोनों पंजे आपस में मिले हों। एड़ियों के भार बैठ जाएं। अपने हाथों को शरीर के दोनों ओर जमीन पर रख दें। एक लंबी गहरी श्वास छोड़ें और कमर को झुकाते हुए अपने धड़ को अपनी दोनों जंघाओं के बीच ले आएं। अब धीरे से अपने सर को जमीन पर रख दें। उतना ही चेष्टा करें जितना सरलता से संभव हो सके। अपने आप अधिक जोरदार प्रयास ना करें। अपनी हथेलियों को अपने धड़ के दोनों तरफ जमीन पर रखे रहें। इसी आसन में जितनी देर संभव हो विश्राम में रहें और फिर धीरे से एक श्वास लेते हुए अपने शरीर को धीरे-धीरे ऊपर उठाते हुए सीधे हो जाएं। फिर उसके बाद अपनी हथेलियों को आकाश की ओर मुंह करके जंघा पर रखें, जैसे ईश्वर को समर्पण कर रहे हों।
अब इसके बाद है नटराज आसन। अपनी पीठ को सीधा रखते हुए जमीन पर लेट जाएं। धीरे से अपने सीधे पैर को उठाकर बाएं पैर के ऊपर ले आएं। बायां पैर सीधा ही रखें। ध्यान रहे कि दाहिना पैर जमीन पर एक सीधा कोण बनाए। अपने दोनों हाथों को शरीर के दाहिने और बाएं तरफ फैलाकर रखें। चेहरे को दाहिनी तरफ मोड़ लें। कुछ गहरी लंबी श्वास लें और छोड़ें और उसी मुद्रा में तीन सेकंड तक स्थिर रहें। अब बाएं पैर से इसी आसन को फिर से करें। अगला है विपरीत करणी आसन। अपनी पीठ के बल लेट जाएं और अपनी टांगों को दीवार का सहारा देते हुए पैरों को छत की ओर उठा लें। अपनी बाहों को फैलाकर शरीर के दोनों तरफ जमीन पर रख दें और अपनी हथेलियों को आकाश की तरफ मोड़कर खुली रखें। दूसरी मुद्रा में जाने से पहले इसी मुद्रा में कम से कम पंद्रह की गिनती करें और गहरी लंबी श्वास लें और छोड़ें। ये योगासन आपकी गर्दन के पिछले हिस्से को सहजता से मालिश देता है, हल्के फुल्के पीठ दर्द में आराम देता है और थकान को दूर कर पैरों की जकड़न, ऐंठन को भी दूर करता है। और अब आखिर में उत्थिता त्रिकोण आसन। सर्वप्रथम सीधे खड़े हो जाएं। अब अपने पैरों को जितना फैला सके फैला दें। अपनी पीठ को सीधे रखते हुए अपनी दोनों बाहों को बगल में फैलाकर रखें। एक श्वास भरें और धीरे से अपने दाहिने ओर झुक जाएं। आपका दाहिना हाथ आपके घुटनों को स्पर्श करे और बायां हाथ ऊपर की दिशा में हो। इस मुद्रा में रहते हुए अपने बाएं हाथ की तरफ देखते रहें। इसी मुद्रा में जब तक रह सके रहें। याद रखें कि आप अपनी क्षमता के अनुसार ही आसन करें। योग का उद्देश्य आपको दर्द से मुक्ति दिलाना है, दर्द देना नहीं। हम आशा करते हैं कि इन आसनों को करके आपकी गर्दन का दर्द चला जाएगा। तो कैसे लगे हमारे आज के नुस्खे? हमारा वादा है हम लाते रहेंगे ऐसे ही फायदेमंद नुस्खे। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Ayurveda Home Care, आपके घर का डॉक्टर। धन्यवाद।